हलो दोस्तों इस वीडियो में हम 5 mm RGB LED स्रीज बनाएंगे सबसे पहले हम 5 mm RGB round LED लेंगे दूसरा 5 mm का 5 तीसरा 7 यो दो नमबर का चौथा वायर्स पाँचवा रजिस्टेंस एक किलोम क्वाटर वाट का छटवा ब्रिज रेक्टिफायर आप चाहे तो इस ब्रिज रेक्टिफायर को भी यूज कर सकते हैं साथवा कैपसिटर दस माइक्रो फैराट का तो चलिए सुरू करते हैं कि अरेक्टिफायर जो डने परेक्टिफा रेक्टिफायर लेग्डिग समस्का पक्वाटा को ब्रिफायर कि अरिछ शवाड़ सुरू पान अवस्षा चाहें स seven i यू Um 001 झाल झाल सबसे पहले हम तार लेंगे फिर इसको 11 इंच लंबी काटेंगे इसी तरह हमें 50 वायर काटना है अब हम सिर्फ नीला तार लेंगे फिर हम सभी तार के एक तरब को छिलना सुरू करेंगे अब हम पाइप लेंगे फिर इसे 2 सेंटी मिटर लंबी काटेंगे इसी तरह हम 50 पीस काटेंगे अब हम सेल्यू लेंगे हम इसे भी 2 सेंटी मिटर लंबी 50 पीस काटेंगे अब हम 5 mm RGB LED लेंगे LED के लंबा लेक पॉजिटिव और शोटा लेक नेगेटिव है अब हम LED के पॉजिटिव लेक में निला तार के एक तरब को जोड़ेंगे फिर उसे सल्यू से कवर कर देंगे पचास अलेडी तक उसी प्रोसेस को दोहराएंगे कर दोहराएंगे आव झाल झाल अब हम तीन फिट लंभी वायर लेंगे फिर इसे पाइप में टालेंगे फिर इस LED के पोज़िटिव आयर खो उसे पाइप में टालेंगे फिर काला तार का एक तरफ LED के नेगेटिव लेग में जूड़ेगा यह काला तार सिरीज का नेगेटिव है इसी तरह हम पूरी सिरीज को बनाएंगे हम पूरी सिरीज को बनाएंगे झाल झाल अब हम 1 किलों क्वाटर वाट के हाट रेजिस्टेंस लेंगे रेजिस्टेंस का एक तरफ लेटी के नेगेटिव लेक से जुड़ेगा और रेजिस्टेंस का दूसरा तरफ पिछली लेटी के पजिटिव एर से जुड़ेगा झाल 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 तरफ लंबी वायर लेंगे लाल तार का एक तरफ लेटी के पजिटिव एर से जुड़ेगा यह यह लाल तार सिरीज का पजिटिव है फिर यह से जुड़ेगा फिर यह से कवर करेंगे झाल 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 यह ग्लूगन है ग्लूगन से पाइप को गर्म करेंगे और एलेडी के उपर फिक्स कर देंगे फिर यहां पर गाट लगाएंगे करेंगे पाइप करेंगे अरी किस्ट्री में युठन करेंगे हमारा लेटिस सीरीज लगभग तैयार हो चुका है चलिए इसे टैश लेम से चेक करते हैं देखिए दोस्तों सीरीज एसी करेंट से जल रही है इस कारण है सरी खाय दे रही है यह अच्छा दिखाई देगा जब हम दिसी करेंट देंगे यह ब्रिज रेक्टिफायर है इसके सहता से हम 40 से ज्यादा लेटि सीरीज जला सकते हैं अब हम एसी सप्लाई के लिए दो वायर लेंगे फिर ब्रिज रेक्टिफायर के एसी पॉइंट में जोड देंगे फिर सिरीज के पॉजिटिफायर के पॉजिटिफ से जोड़ेंगे और सिरीज के नेगेटिफ को ब्रिज रेक्टिफायर के नेगेटिफ से जोड़ देंगे अब हम कैपेसिटर लेंगे यहाँ पर जो काला पट्टी बन है वो कैपेसिटर का नेगेटिफ है और उसका दूसरा साइट पॉजिटिफ है फिर कैपेसिटर का नेगेटिफ ब्रिज रेक्टिफायर के नेगेटिफ से जोड़ेगा और कैपेसिटर का पॉजिटिफ ब्रिज रेक्टिफायर के पॉजिटिफ से जोड़ेगा तो चलिए इसे टेस्ट लेंब से चेक करते हैं करते हैं हम इस ब्रिज रेक्टिफायर को भी यूज कर सकते हैं ये सिर्फ एक सिर्इस के लिए है अब हम दो तार लेंगे और ब्रिज रेक्टिफायर के इसी पॉइंट में जोड़ देंगे अब कैपेसिटर का नेगेटिव ब्रिज रेक्टिफायर के नेगेटिव और कैपेसिटर का पॉजिटिव ब्रिज रेक्टिफायर के पॉजिटिव से जुड़ेगा अब सीरिस का पॉजिटिव ब्रिज रेक्टिफायर के पॉजिटिव से और सीरिस का नेगेटिव ब्रिज रेक्टिफायर के नेगेटिव से जुड़ेगा झाल झाल झाल